दोस्तों जो नए creator हैं या पुराने creator हैं उनके Google AdSense में time to time कुछ ने कुछ problem आती रहती हैं जिसका solution आपको टैक्नो गुरुदे YouTube चैनल पर देखने को मिलता है दोस्तों अक्सर लोग हमारे पास problem send करते हैं और उसके बाद मैं उनके problem solve करता हूँ और उस पर video बना कर बताता हूँ ताकि जिनको भी ऐसी problem आए वो भी इस video की मदद से अपनी problem solve कर सके तो आज दोस्तों हमारे पास एक channel है YouTube का और इनका channel का name है कीरन बिष्ट करके और इनके channel पर step 2 में error आगया है बस आपको देखना है इस video को अगर आपकी भी पास ऐसी problem आ रहे हैं तो आप टैक्नो गुर्दों से content कर सकते हैं Instagram पर Instagram क्लिंग video के description में या channel के about में आपको मिल जायेगा content करके आप जो है हमें video call करने एक बाद channel का Gmail और password दे सकते हैं और कुछ minimum charges पे करके आप अपनी problem स्वाव करवा सकते हैं तो चलिए बीना वक्तिक भाई video को करते हैं सुरू दोस्तों देखिए और बहुत ही द्यान समझिए दोस्तों कोई भी Google AdSense की problem आए उससे पहले उस problem के बारे में समझने की कोसिस किजिए दोस्तों Google AdSense एकाउंट चैनल के साथ जब हम लिंक करते हैं तो कई बार जो हमारा duplicate Google AdSense एकाउंट होने की वज़े से disapprove होता है तो हमारे चैनल के step 2 में error आ जाता है और वहाँ पर fix in AdSense और change association का option सो होने लगता है तो ये तो Google AdSense एकाउंट disapprove होने की वज़े से प्रॉलम आती है लेकिन दोस्तों अगर हमारा step 2 done भी हो जाता है फिर भी Google AdSense में कोई प्रॉलम आती जैसे कि identity verification हमारा फेल्ड हो गया है वो चैनल से हट गया और step 2 में error आ गया तो दोस्तों फाइली मैंने इनका Google AdSense एकाउंट फाइंड कर लिया है और उसी को इसके साथ लिंक करेंगे इनके चैनल के साथ और चैनल को एक सेकेंड में monetize करकर दिखाएंगे कि कैसे आप भी अपने चैनल के step Twitter को पुराने वाले Google AdSense के साथ लिंक करकर step Twitter को solve कर सकते हैं कैसे करना है चली बताते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते है step 1 done है step 2 में fix in AdSense change association का option है और step 3 done है इसका मतलब दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर fix in AdSense for YouTube पर click करकर check करेंगे कि कहीं चैनल के Gmail से यह Google AdSense account तो नहीं है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक Google AdSense account open हो रहा है और यहाँ पर उपर दोस्तों आपको option मिल जागा AdSense for YouTube अगर यह option आपकी Google AdSense में है तो इसका मतलब जो Google AdSense account open हो रहा है वो चैनल के साथ लिंक है अगर यह Google AdSense account चैनल के साथ लिंक नहीं रहता तो यह वाला option या यह वाला जो page आपको नजर नहीं आता AdSense for YouTube और यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इन्होंने Google AdSense में complete setting, complete verification कर रखा है आप यहाँ पर देख सकते है identity verification, address verification दोनों complete कर चुकी है अब दोस्तों हम करेंगे क्या AdSense हमारा approve है पूरी तरीके से और यहाँ पर इन्होंने पूरी setting भी कर रखा है तो इसी Google AdSense account को चैनल के साथ लिंक कर दे है और step two error को एक second में done कर कर दिखाते है तो चली हम यहाँ पर change association को पर click करेंगे next को पर हम click कर देंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर two step verification code आगा उसको click कर देना है दोस्तों उसके बाद हमारे सामने option आजागा step two का और यहाँ पर हम click करेंगे और हम यहाँ पर select करेंगे no I don't have an existing account क्योंकि हमारा जो channel के Gmail से Google AdSense account है उसी को link करना है ठीक है तो हम यहाँ पर continue को पर click कर देंगे उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर जो करने वाले हैं वही आपको भी करना है दोस्तों यहाँ पर आपको channel के Gmail को select करना है तो चलिए कैसे करना है edsense for YouTube का page आजाएगा आप यहाँ पर देख सकतें continue with this account मतलब दोस्तों यहाँ पर आपको सारी चीजों को ध्यान से चेक करना जैसे जो publisher ID है वो आपको चेक कर लेना कि आपकी Google AdSense की publisher ID सेम है कि नहीं तो इसका मतलब है कि हमारा जो Google AdSense account है वही channel के साथ link होने के लिए ready है और individual type का हमारा Google AdSense account है address आप देख सकते हैं AdSense में वह इसे भी सारी setting complete थी तो हमको यह सारी चीजे चेक करने की ज़्यादा जरूरत नहीं है हम यहाँ पर continue को पर क्लिक करेंगे setup account को पर क्लिक कर देंगे इतना करने के बाद यहाँ से redirect कर देगा हमारे YouTube channel वाले page पर बस अब हमको wait करना है wait करना है दोस्तों यहाँ पर आपको में दिखाने वाला हूं कि step को हमारा चुटकी में कैसे डेन होता है दोस्तों जब भी आप approved Google Adsense account को channel के साथ link करते हैं तो कोई भी problem रहे one second में वो solve हो जाती है यहाँ पर आपको कुछ ऐसा ही नजारा देखने को मिलेगा बस दिल थाम के मैठिये और हाँ कोई भी problem आए टैक्नो गुर्दे से contact करना ना हो लिएगा क्योंग दोस्तों हम Google Adsense की सारी problem का solution आपको टैक्नो गुर्दे चैनल पर देते हैं और अगर आप हमसे खुच से solve करवाना चाते हैं तो कुछ minimum charges पे करके आप अपनी problem हमसे solve करवा सकते हैं दोस्तों trust कीजिएगा आपकी problem 100% solve करके आपको देंगे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं step 2 इनका done हो जाएगा और channel already monetize हो जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों कुछ इस तरीके से हमने इनके channel को monetize कर दी आपके सामने live example है और यहाँ पर आप देख सकते हैं 6 अगाज 2024 मतलब कि जो आज का date है वो date यहाँ पर link हो चुका है Google AdSense account और इस तरीके से दोस्तों आप भी अपने Google AdSense के channel का जो step to your problem है उसको solve कर सकते हैं और दोस्तों वीडियो और जानकारी आपको अच्छी लगे होंगे अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसको ज़्यादा ज़्यादा share केजिए वीडियो को like करके channel पर पहली बार आये थे तो channel को subscribe करकर bell बटन दबा लिजे क्यों की दोस्तों आपर आपके लिए हम हमेशा अच्छी अच्छी content ला दे रते हैं चलिए दोस्तों में लेंगे next रुक्षाद अपना ख्याला कियेगा जैहिन बंदे मातर